नमस्कार दोस्तों शाकत करता हूँ आप लोगों सिदार लाइप परमार में लेकर आगे हूँ एक और बहुती वहतरीन वीडियो आज हूं करने वाले हैं वीडियो on cutoff mark for all category जैसे कि हम लोग जानते हैं कि जो गेट के आप paper जे भरा जाता है तो उसमें कई सारी category आती हैं लेक क्या cutoff किस ब्रांच का आता है जिससे आप लोगों को पताते जागया क्या आप गेट कॉलिफाइग कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे और आपकी performance कहसे रहने वाली है सबसे पहले aerospace engineering के लिए जनरल और EWS का cutoff almost same था 27.2 OVC के लिए 34.4 करीब 3 marks का difference था यहां पर जेख सकते हैं SCHT PWD के लिए 18.1 अगर कम cutoff में अगर आप क्रॉस कर जाते हो गेट को तो आपको statement के लिए आप eligible हो सकते हो अगर आपको admission मिल जाता है किसी IIT, NIT या Central University में agriculture के लिए almost same है architecture के लिए यहां पर general में थोड़ा ज्यादा cutoff था 34 था SCHT PWD में करीब 23 था मतला अगर आप अगर फोकस करेंगे तो तीन marks का difference है जर्नलीड OVC के बीच में तो करीब 5 marks का यहां पर difference हो जाता है SCHT PWD और OVC के बीच में इसी में आते हैं SCHT PWD और OVC के लिए रहा इसके लिए रहा इसके लिए रहा 39-37 प्रोडक्शन में यही रहा आप सेज बगर हमें देख सकते हैं 31.7 38.5 और 21.1 कट आपस रहे हैं हमारे 2021 और काटेगरी और ब्रांचिस के लिए